हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुसके में हम उप्चार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ह से कृष्ण जन्मुटसर्व के रूप में पूरे देश में हरसु उलास के साथ मिनायَ जाता है। स्रीक्रिष्न जन्मास्टमी कवरत 24 अगस्त शनिवार के दिन रखा जाएगा अस्टमी तिथी शुरू होगी 23 अगस्त शुक्रवार 8 बचकर 9 मिनट पर अस्टमी तिथी समाप्त होगी 24 अगस्त शनिवार 8 बचकर 32 मिनट पर रोहिनी नक्षत्र शुरू होगा 24 अगस्त शनिवार 3 बचकर 48 मिनट पर और रोहिनी नक्षत्र समाप्थ होगा 25 अगस्त रविवार 4 बचकर 17 मिनट पर जनमास्टमी के पारण का शुब समय 25 अगस्त को सुबब 5 बचकर 54 मिनट के बाद होगा जनमास्टमी व्रत पूजा विदी शास्तरों के अनुसार जनमास्टमी के दिन व्रत रखने से मनोकामना प्राप्ति होती है अस्टमी के दिन वरत और पूजन के बाद नौमी के दिन पारण के बाद ही यह वरत पूरा होता है वरत से पूर्व सब्तमी तिथी को सात्विक भूजन करना चाहिए वरत के दिन प्रातकाल इसनानादी से निवरत होकर सभी देवी देवताओं का इसमरण कर वरत का संकल पलें गंगा जल से माता देव की और भगवान श्रीकिष्ण की प्रतिमा को इसनान कराकर उनकी स्थापना करें स्रीकृष्ण की मूर्ती को वस्र धारन कराएं और बाल गोपाल की प्रतिमा को पालने में विराजित कर जुला जुलाएं इसके बार शंक में जल भर कर अर्ग दें वपंचमरत में तुलसी डाल कर माखन मिश्री का भोग लगाएं यदि संभव हो तो रात्री के समय भागवत गीता का पार्ट करें कई भक्त इस दिन मध्र रात्री तक उपवास के बाद ही व्रत को खोलते हैं जन्मास्टमी व्रतकम महत्व जन्मास्टमी के तियोहार के कई रूप देखने को मिलते हैं कहीं इसे हूली खेल कर मनाया जाता है तो कहीं फूलओ के उत्सव के रूप में मनाया जाता है इस दिन क시्ण मंदिरों को सजा कर Shree Krishna अभतार के उपलक्ष में जहांक्या सजाई जाती है और भगवान श्रेकिष्ण को जूला चुलाया जाता है ऐसी मानिता है कि जो भी इस दिन सच्चे प्रेमभाव से व्रत रखते हैं उनके पास सदेव इस्थर लक्षमी का वास होता है और उनके सभी कारे पूरे हो जाते हैं दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें